आज हम कारक या परसर्ग के बारे में जानेंगे संग्या या सर्वनाम का क्रिया से सीधा सम्बंद करने वाले शब्दों को कारक कहते हैं कारक आठ प्रकार के होते हैं पढला है कर्स्ता कारक इसका चिन्न है ने और पहचान कार्वि करने वाला अक्यप्रयोग शीला ने खाना काया दूसरा कर्मकारक का चिन्न है को पहचान जिस पर कर्म का प्रभाव को उसे हम कर्मकारक चिन्न है वाक्यप्रयोग मा बच्चे को दूद पिलाती है तीसरा करंकारक करंकारक का चिन्न है से के साथ के द्वारा पहचान कारी करने का साधन वाक्यप्रयोग चात्र कलम से लिखते हैं मैं चत्नी के साथ समोसा खाया टेलीफोन द्वारा सुचित कीजिए संप्रदान कारक इसका चिन्न है को के लिए पहचान जिसके लिए कारी किया जाए उसे हम संप्रदान कारक करते हैं वाक्यप्र मोहन ने रमेश को बुलाया साइनिक देश के लिए लड़ते हैं अपादान कारक अपादान कारक का चिन्न है से अपादान का अर्थ है अलग वोने का भाव वाक्यप्र पेड से पत्ता गिरा संबंध कारक संबंध कारक का चिन्न है का के की पहचान जो संबंध जुड़ता है उसे संबंध कारक कहा जाता है वाक्यप्र प्रयूँ राजा का दर्बार सजाया गया यह किसान की गाड़ी है वे मोहन के मित्र है अधिकरन कारक अधिकरन कारक का चिन्न है में और पर पहचान जो कारी का आधार को उसे हम अधिकरन कारक कहते हैं वाक्यप्र प्रयूँ गिलास में पानी है घड़ी दीवार पर है संबंध कारक चिन्न है अरे हे पहचान जिसे पुकार या सावधान किया जाए उन शब्दों को हम संबंध कारक पहचान वाक्यप्रयूँ हे बच्चो शोर मत करो अरे बच्चो मन लगा कर पढ़ो इस तरह हम ए आठ कारकों को बहुत आसानी से सीख सकते हैं करताने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए अपादान से संबंध काके की अधिकरन में पर संभोधना है